आज हम लोग देखेंगे कि Bootstrap का जो navbar होता है, तो Bootstrap का navbar एकदम सिंपल सा बेसिक सा होता है, उसको कस्टमाइज हम लोग किस तरह से करेंगे। सारा कस्टमाइज तो सीएसएस से होगा, लेकिन किस तरह से हम लोग स्टेप बाय स्टेप करेंगे। अभी हम लोग ओपन करके रखे हुए हैं get bootstrap dot com का वर्जन 5.3। तो अगर हम इसमें डॉक्स में जाएं और navbar देख लें कि हमारा कैसा navbar है, form control components I think इधर ही, हाँ navbar. तो यहाँ पे हम लोगों को जो navbar मिलता है एकदम बेसिक सा, ठीक है। तो इस बेसिक सा navbar अगर हम लोग इसको कॉपी कर लें, तो इससे पहले तो हम लोग को कोड एडिटर चाहिए और एक, आ, न्यू फोल्डर हम लोग ओपन कर लेते हैं। यहीं पे एक फोल्डर बना देते हैं navbar, navbar. अब इसमें देखिएगा, इसमें तो कोई भी फाइल्स नहीं बना हुआ है, नया फोल्डर्स बना हुआ है। अब यहाँ पे एक हम लोग index dot H T M L ही लेते हैं, एच टी एम एल फाइव, और गेट Bootstrap का जो कोड था उसको कॉपी करके ले आते हैं। लेकिन अभी ये वर्क नहीं करेगा क्योंकि Bootstrap हम लोग लिंक नहीं किए हुए हैं, ये वर्क नहीं कर रहा है। तो Bootstrap को हम लोग सी एन डी उठा लेते हैं फटाक से। ये रहा हमारा सी एन डी, ये हो गया लिंक सी एस एस का जो हेड के ऊपर रखते हैं, और ये हो गया हमारा जे एस जो बॉडी के लास्ट में नीचे रखेंगे, बॉडी के ऊपर। थोड़ा इसका फॉर्मेट को सही कर देते हैं, परफेक्ट। अब सेव करके देखते हैं तो ये हमारा बेसिक सा बन गया है। तो इसके लिए हम लोग ऑलरेडी तैयार करके हम रखे हैं कि हम कौन सा कलर यूज करेंगे। तो ये बैकग्राउंड कलर हो गया और ये टेक्स्ट का कलर दिखेगा। और यहाँ पे navbar के जगह जहाँ पे लोगो है वहाँ पे हम लोग ये लिख के रखेंगे क्विक रिपेयर। मेन्यू में क्या क्या होगा, home, about us, services. Services के अंदर ये सारे dropdown में होगा, कॉन्टैक्ट अस और एक लॉगिन साइन अप बटन, और अगर लॉगिन के बाद दिखेगा प्रोफाइल का ऑप्शन, ठीक है। मतलब दो navbar हम लोग बनाएंगे, एक लॉगिन से पहले एक लॉगिन के बाद। तो सबसे पहला काम अ, हम लोग एक स्टाइल शीट भी बना लेते हैं, स्टाइल डॉट सी एस एस, और इस स्टाइल को राइट साइड रखते हैं। फिलहाल इसका कोई काम नहीं है, और लिंक कर लेते हैं हम लोग, ठीक है।
लिंक सी एस एस होगा, स्टाइल डॉट सी एस एस, ये हमारा लिंक हो गया। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि एक अपना कस्टम दे देते हैं क्लास। तो कस्टम क्लास लिखते हैं new navbar, new navbar, इसका क्लास का नाम न्यू navbar. कॉपी कर लेते हैं और पेस्ट। पहले हम लोग को ये फाइंड करना होगा कि Bootstrap इसका बैकग्राउंड का कलर जो यूज कर रहा है कहाँ पे यूज कर रहा है। इंस्पेक्ट करके हम लोग देख रहे हैं कि आखिर Bootstrap यूज कहाँ पे कर रहा है, उसी क्लास को हम लोग टारगेट करेंगे। देखो बैकग्राउंड कलर तो यहीं पे यूज कर रहा है, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड कलर हम लोग का था, कॉपी किए और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चिपका दिए हैं। जब चिपका दिए तो एक बार रिफ्रेश करते हैं, नहीं हो रहा है तो हम लोग को इम्पोर्टेंट लगाना होगा, क्योंकि Bootstrap जो है ना वो लगा देता है, तो कभी-कभी दिक्कत होता है, इम्पोर्टेंट लगाना पड़ जाता है। इम्पोर्टेंट लगाएं, अभी भी काम नहीं कर रहा है। देखो Bootstrap ऑलरेडी इम्पोर्टेंट लगा के रखा हुआ है, तो अगर ये, ये क्लास को हम हटा दें तो मेरा काम कर सकता है। बिजी बॉडी जो लगा हुआ है ना, इसको हटा देते हैं, अब ये काम हमारा कर रहा है, ठीक है। इसको हम लोग नीचे ले आते हैं ताकि दिखे अच्छा। अब ये navbar क्या है कि मतलब कंटेनर में नहीं है, तो कंटेनर में लाने के लिए आ, हम लोग क्या करेंगे, ये कंटेनर फ्लूइड है, फ्लूइड को हटा देते हैं, सिर्फ कंटेनर। अब देखो यहाँ से स्टार्ट हुआ, अभी दिख नहीं रहा है, धीरे धीरे दिखेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसका कलर चेंज करते हैं। तो ये क्या है, navbar brand, navbar brand. तो हम लोग फर्स्ट क्लास का ही टारगेट करेंगे, न्यू navbar का जो navbar ब्रांड है उसका कलर फिलहाल करते हैं वाइट। वाइट हो गया, ये वाइट। और इसके बाद हमको इसका टारगेट करना है कि एल आई का ए, तो navbar nav, navbar nav. तो हम लोग फर्स्ट, फर्स्ट क्लास जो नया डाले थे न्यू navbar, उसी से टारगेट करके हम लोग इसका कलर कर देते हैं navbar नेब का एल आई का ए, navbar नेब का एल आई का ए, इसका कलर क्या हो जाएगा, फिलहाल के लिए वाइट रखते हैं, कम से कम दिखे तो सही, वाइट, ठीक है। अब यहाँ एक्टिव दिख रहा है, तो एक्टिव फिलहाल के लिए हम एक्टिव को हटा देते हैं और लास्ट में एक्टिव को लगाएंगे, ठीक है।
ये भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। ये dropdown वाले, तो ये dropdown, dropdown menu इसके नाम से हमको टारगेट करना होगा, dropdown मेन्यू के नाम से। तो फिलहाल तो हम लोग जो, जो क्लास यानी कि जो फर्स्ट बार जो लगाए थे क्लास, नया क्लास, उसी से हर एक, हर एक क्लास को टारगेट करेंगे। इसलिए करेंगे ताकि दूसरा हम लोग को, को दिक्कत ना हो जाए किसी चीज़ में, एग्जैक्ट उसी को टारगेट होगा। इसका भी बैकग्राउंड हम लोग कर देते हैं सेम ये वाला। अब देखो हो गया। तो अभी dropdown पर फोकस ना करते हुए हम लोग ध्यान देते हैं कि यहाँ पे ये navbar हो गया। तो सबसे पहला हम लोग को navbar का चेंज करना है नेम, तो क्विक रिपेयर रखते हैं, परफेक्ट। अब हम चाह रहे हैं कि ये मेन्यू सेंटर में आए, ठीक है। या तो हम पहले यहाँ पे काम करते हैं। यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, हाँ हमने नोटपैड में लिख के रखा है कि लेफ्ट साइड में हमको चाहिए लॉगिन साइन अप। और ये मेन्यू को भी क्लियर कर ही लेते हैं पहले। तो मेन्यू में पहला होम तो है ही है, दूसरा में अबाउट अस है, तीसरा में सर्विसेज है। तो इधर देखते हैं, होम है, अबाउट अस है, यहाँ पे लिख देता है our sir services, AC repair और फ्रिज रिपेयर। इस डिवाइडर का भी कोई ज़रूरत नहीं है, इस वजह से डिलीट कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं washing machine, washing machine repair. चलो मशीन का जो एम है ना वो बड़ा होगा तो ज़्यादा बेहतर लगेगा। अब हम लोग देखते हैं कि क्या दिख रहा है। ये दिख रहा है, ठीक है। डिसेबल का ज़रूरत नहीं है, डिसेबल की जगह हम लोग हटा के डाल देते हैं कॉन्टैक्ट अस। तो यहाँ से एल आई को कॉपी करके नीचे डाल देते हैं कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट। ये हमारा क्लियर। अब यहाँ पे दो बटन चाहिए, क्या चाहिए, वो रहेगा लॉगिन एंड साइन अप। तो यहाँ पे चाहिए, यहाँ पे एक स्पैन दे लेते हैं हम लोग।
स्पैन। तो हमने यहाँ पे एक स्पैन ले लिया हूँ। अब क्या करना क्या है कि मुझे दो बटन बनाना है। तो Bootstrap का तो बटन का क्लास का नेम को आप तो पता होगा, B T N B T N dash danger. यहाँ पे दिखते लिखते हैं लॉगिन। हालांकि इस बटन को हम लोग कस्टम डिज़ाइन भी कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि डिज़ाइन करें, देखते हैं कैसा लगता है। साइन अप, ठीक है। तो दो बटन हमारा इधर राइट साइड आ गया होगा, है ना। अब हमको क्या चाहिए कि नहीं भाई ये बटन नहीं चलेगा, तो हम लोग करते ऐसा है कि बटन का एक नाम देते हैं, एक दोनों का अलग अलग, क्योंकि दोनों बटन थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो एक का नाम रहेगा बटन लॉगिन, जिसका क्लास नेम रहेगा, और दूसरे का नाम रहेगा बटन साइन अप, राइट। इस बटन को कॉपी किए, इसका क्लास नेम, और हम लोग को ज़्यादा बेहतर होगा कि यहाँ सी एस एस ना लिखें, इंस्पेक्ट करके वहाँ सी एस एस लिखें, ज़्यादा समझ में आएगा यहाँ पे। और बटन का कलर कैसा देना चाहिए, ये कलर टू जो हमने रखा है ये कलर देंगे, ठीक है। साइन अप बटन का कलर, ठीक। साइन अप में हमने क्लिक किया, अब सारा स्टाइल इसके लिए रहेगा, बैकग्राउंड कलर ये रहेगा, बॉर्डर मुझे ज़रूरत नहीं है, हमको पेडिंग का ज़रूरत है, लगभग इतना पेडिंग होना चाहिए, और लेफ्ट राइट से इतना पैडिंग होना चाहिए 25। थोड़ा फॉन्ट का विड्थ हम लोग 500 तक रख सकते हैं। बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं पाँच पिक्सल, राइट। और टेक्स्ट का कलर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वाइट होना चाहिए, तभी तो अच्छा लगेगा। अब ये सी एस एस हमने यहाँ लिखा, यहाँ इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ मुझे लाइव दिख गया। अब इस सी एस एस को कॉपी किए और स्टाइल में जाके धकेल दिए। अब देखिए ये आपका क्या हुआ, रेडी है। अब ये दोनों में काम कर रहा है क्योंकि लॉगिन का था ना, एक बार रिफ्रेश करेंगे तो किसी एक में ही काम करेगा, लेकिन ये तो मुझे लॉगिन का नहीं रखना है, साइन अप का रखना है। तो इसी को कॉपी करके आ, इस क्लास को इसमें दे देते हैं। और लॉगिन का क्या होगा, लॉगिन थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा।
आ, इसका बैकग्राउंड जो है ओपेसिटी कम करके देखते कैसा लगता है। हाँ सही लग रहा है, यही रहेगा। तो हम लोग क्या किया, बैकग्राउंड का ओपेसिटी यहाँ से कम किए और ये कलर कोड कॉपी किए और फिर यहाँ बैकग्राउंड में मोहब्बत से चिपका दिया। अब ये रेडी। अब दिक्कत क्या हो रहा है, हम लोग दिक्कत को पकड़ेंगे और सीएसएस करेंगे। जब हम लोग माउस होवर कर रहे हैं तो इफेक्ट नहीं दिख रहा है, तो चाह रहे हैं हम कि जब इसमें होवर करें तो वाइट कलर का बटन हो जाए और टेक्स्ट हो जाए इस कलर का, देख लेते हैं। तो लॉगिन बटन में जब होवर कर रहे हैं, लॉगिन बटन में जब हम लोग होवर करेंगे तो बैकग्राउंड हो जाएगा भाई वाइट हो जा, और इसका कलर जो है वो कलर हम चाह रहे हैं कि ये वाला जो कलर है ना, ये वाला कलर यहाँ पे हो जाए। सेव किए और एक बार रिफ्रेश भी कर लेते हैं। अब ये क्या हो रहा है कि थोड़ा सा अचानक से वाइट हो रहा है। हम चाह रहे हैं कि धीरे धीरे स्मूथनेस के तरीके से हो, तो इसमें लगाना होगा हम लोग को ट्रांजिशन 0.3 सेकेंड। अब ये ट्रांजिशन यहाँ भी लगा देते हैं ताकि होवर में भी हो और होवर से बाहर निकले तो भी हो। तो अब ये देखो धीरे धीरे हो रहा है, तो ये थोड़ा मज़ा आ रहा है देखने में। अब साइन अप में क्या करना चाहिए, साइन अप में ऐसा करते हैं कि इसी को डार्क कर देते हैं, तो यानी होवर करेगा तो यही कलर हल्का सा डार्क में दिखेगा, मतलब ऐसा डार्क में दिखेगा। कॉपी कर लेते हैं और जब हम लोग बटन साइन अप को होवर करते हैं तो इसका बैकग्राउंड कलर बैकग्राउंड ये हो जाएगा। और इसमें भी हमको लगाना होगा ट्रांजिशन 0.3 सेकेंड और ऊपर में भी लगाना होगा ट्रांजिशन 0.3 सेकेंड। क्लियर। चलो रिफ्रेश हो जा भाई। हो इंटरनेट का दिक्कत हो रहा है, हम लोग सीडीएन यूज किए हैं ना। फाइनली इंटरनेट तो आ गया है, एक बार टेस्ट कर लेते हैं। चलो हमारा नेट ठीक ठाक चल रहा है। तो यहाँ पे हम लोग को दिक्कत था कि नेट के कारण सीडीएन लोड नहीं हो रहा था। अब ये हमारा होवर वर्क करने लगा, ये साइन अप बटन भी हल्का सा डार्क होने लगा। ठीक है, अभी थोड़ा सा फ़ॉन्ट भी मुझे सही नहीं लग रहा है, तो फटाफट हम लोग फ़ॉन्ट्स गूगल से जाके फ़ॉन्ट उठा लेते हैं।
पॉपिन, चलो पॉपिन्स वही उठा लेते हैं, क्या करोगे। तो हम लोग डायरेक्ट इंपोर्ट करते हैं, ज़्यादा झोल झाल ना करते हुए इंपोर्ट को उठाएं और सी एस एस में सबसे ऊपर में चिपका देते हैं। और फिर हम लोगों को यहाँ पे ये क्लास, आ, ये क्लास नहीं बॉडी में लगाना होगा। देखो बॉडी का स्पेलिंग भी गलत हो रहा है। अब हमारा फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज हो गया है। अब इसमें चाह रहे कि होवर करने पे ये कलर रहे, जब हम होवर करें तो ये कलर आए। और ये वाइट भी बहुत ज़्यादा वाइट है, पहला वाइट को हम लोग लिए थे फर्स्ट टाइम, इसी वाइट को ओपेसिटी थोड़ा कम कर देते हैं, कुछ ज़्यादा ही चमक धमक रहा है। तो ये कलर होगा। हम लोग क्या किए, ओपेसिटी वाइट से कम किए हैं, एल आई का एम ए। और हम्म, अब होवर करने पे ये कलर होना चाहिए। तो इसी क्लास को सारे को सेलेक्ट करके कॉपी पेस्ट किए और जब हम इसमें होवर करेंगे तो भाई हमारा ये कलर चाहिए मेरे को, होवर पे चाहिए तो होवर पे लगा दिए। अब देखो थोड़ा मज़ेदार लग रहा है, थोड़ा सा इसमें हम लोग ये भी ऐड कर सकते हैं ट्रांजिशन 0.3 सेकेंड, ताकि धीरे धीरे इफेक्ट को उभरते हुए हमको दिखे, तब ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। ये देखो, ये देखो, ये देखो, है ना। अब थोड़ा सा ये भी दिक्कत हो रहा है कि हम लोग जब dropdown को ओपन कर रहे हैं तो ये ब्लैक हो रहा है, लेकिन हम चाहते हैं जब dropdown को ओपन करें तो ये ये कलर से दिखे। तो क्यों ब्लैक हो रहा है उसका रीज़न पहले पता करते हैं, भाई काहे ब्लैक हो रहा है तुम। तो यहाँ पे देखो क्लास लगा हुआ है कि navbar का नेब और नेब का लिंक जब शो होगा तो इसका कलर ब्लैक होगा। तो हम चुप्पे से इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ लगा देते हैं भाई। और इससे पहले हमारा जो कस्टम था क्लास उसको उससे पहले लगा देते हैं, ताकि इसके ज़रिए से वो उसको पहचाने। अब कौन सा कलर चाहिए हमको, यही कलर चाहिए, तो इसी को लगा देंगे धड़ से। अब क्या है, मसला सॉल्व है ना। इसको भी ठीक करना होगा, इसको भी पेंडिंग छोड़ते हैं। सबसे पहले लोगो जो है ना थोड़ा सा बेगारी जैसा लग रहा है, तो ये जो दिख रहा है क्विक, उसका कलर हम लोग ये कलर करेंगे और रिपेयर को वाइट ही रहने देंगे, ठीक है। और थोड़ा सा इस क्विक को बोल्ड भी करेंगे। तो कहाँ पे है हमारा क्विक, हाँ ये क्विक, इस क्विक के साथ क्या करना था, बोल्ड करना था। तो बी टैग लगाएं।
कोई फ़र्क नहीं। हाँ फ़र्क है। अब बी टैग में हमको वो कलर लगाना है, तो navbar ब्रांड का बी हम लोग कैसे कॉल करेंगे कि न्यू navbar का जो navbar ब्रांड है उसका जो बी टैग है उसका कलर क्या होगा भाई, उसका कलर ये होगा। अब देखो जादू, क्विक रिपेयर है ना। अब क्या है कि मुझे क्या करना था, इसमें थोड़ा सा हमको स्पेसिंग चाहिए ये सारे में, तो इसको हम किस हिसाब से यहाँ पे क्लास लगा के सी एस एस लिखें। navbar का एल आई का ए जो है इसका पेडिंग लेफ्ट से देते हैं पंद्रह पिक्सल और इसका पेडिंग राइट से देते हैं पंद्रह पिक्सल। अब देखें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, तो हम लोग इसको बढ़ा देते हैं, बीस कर देते हैं। नहीं फर्क पड़ रहा है, इसका मतलब इम्पोर्टेंट लगाना होगा, अनिवार्य है। हम्म, अब बीस तो कुछ ज़्यादा ही लग रहा है, तो हम लोग वापस से ओल्ड इज गोल्ड में चले जाते हैं, पंद्रह पिक्सल। सेफ हुआ, सेफ हो गया। तो ये लगभग ऑलमोस्ट कस्टमाइज हो गई है हम लोग का navbar, लेकिन थोड़ा सा ये navbar का हाइट बड़ा हो जाता तो ज़्यादा बेहतर लगता। तो हम लोग क्या करते हैं कि न्यू navbar है, न्यू जो navbar है जहाँ पे हम लोग बैकग्राउंड लगाए उसी पे पैडिंग टॉप डालते हैं पाँच पिक्सल और पैडिंग बॉटम डालते हैं पाँच पिक्सल। अब देखते हैं जादू कैसा लग रहा है, क्योंकि कम हो गया, Bootstrap के अनुसार से कम हो गया, तो डालते हैं पंद्रह। हम्म, ये तो लग रहा है ज़बरदस्त। अब ये हमारा फर्स्ट navbar हुआ था जो कि होम पेज के लिए है। अब इसके बाद जो हमारा navbar बनेगा, यूजर्स लॉगिन कर लेगा, लॉगिन के बाद जो डैशबोर्ड वाला प्रोफाइल वाला जो दिखता है वो किस तरह से बनेगा, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। और यहाँ पे क्या क्या होगा वो बता देते हैं। यहाँ पे एक रहेगा प्रोफाइल पिक्चर्स, इसमें dropdown रहेगा इसके जैसा, यहाँ पे उनका सेटिंग्स प्रोफाइल वगैरह वगैरह, और फिर यहाँ पे एक डैशबोर्ड का बटन हो जाएगा। और इसका कलर भी हम लोग ये जो होवर पे वाइट हो रहा है इसको भी हटा ही देते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखते हैं ये कहाँ से आ रहा है। ए ए को जब हम लोग यहाँ से होवर में जाएंगे, होवर में क्लिक करते हैं तो होवर कर रहे हैं तो ये हमारा आ रहा है। तो बैकग्राउंड कलर हटाना होगा, तो कहाँ से दिक्कत आ रहा है? dropdown, ठीक है, dropdown, dropdown को सेलेक्ट करते हैं और पहला क्लास तो मेरा न्यू navbar का जो dropdown था उसका एल आई का जो ए है, होवर, ए को होवर जब हम लोग कर रहे हैं तो जो बैकग्राउंड कलर आ रहा है वो मुझे नहीं चाहिए, अनसेट, कंट्रोल सेव यार। अब देखो वो बैकग्राउंड कलर हट गया, कोई दिक्कत नहीं। तो अब नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि इसी को हम लोग कॉपी पेस्ट करेंगे, नीचे लाएंगे और यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर्स लगाएंगे, dropdown लगाएंगे और बटन लगाएंगे। यानी कि नेक्स्ट वीडियो में ज़्यादा वर्क नहीं है हमारा, ठीक है। और जिन लोगों को समझ में नहीं आया है वो नीचे कमेंट करो, और इसका सीएसएस चाहिए तो भी बताओ, वो सीएसएस भी हम दे देंगे, ठीक है।